आम आदमी पार्टी के नेता, मेरे गुरू अर्विन केजरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ, जिनों ने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी और इस जिम्मेदारी के लिए मुझे भरोसा किया ये सिर्वाम आदमी पार्टी में हो सकता है, अर्विन केजरिवाल जी के नेतरित्व में हो सकता है, कि एक फर्स टाइम पॉलिटिशन एक राज्य की मुख्यमंत्री बने, मैं एक सामान्य परिवार से आती हूँ, शायद किसी और पार्टी में होती, तो चुनार की टिकेट भ भरोसा किया, मुझे विधायक बनाया, मुझे मंत्री बनाया, और आज मुख्यमंत्री बनने की जिम्मेदारी दिये, मैं खुश हूँ, कि अर्विन केजरिवाल जी ने मुझे इतना भरोसा किया है, लेकिन जितना सुक आज मेरे मन में है, आज उससे बहुत जादा दुख मेरे मन में है दुख इसलिए कि दिल्ली के लोक्तुरिय मुख्यमंत्री मेरे बड़े भाई अर्विन केजरीवाल जी आज इस्तीफा दे रहे हैं मैं आज ये जरूर कहना चाती हूँ आम आदमी पार्टी के सभी विधायकों की तरफ से दिल्ली की दो करोड जंता की तरफ से कि दिल्ली का एक ही मुख्यमंत्री है और उस मुख्यमंत्री का नाम अर्विन केजरीवाल है भारतिय जन्ता पार्टी ने पिछले दो साल से अर्विंद केजरिवाल जी को परिशान करने की उनके खिलाव शडियन्त रचने की कोई कसर नहीं छोड़ी एक ऐसा आदमी जो अपनी I.R.S. कमिशनर की नौकरी ठुकरा सकता था एक ऐसा आदमी जो एक नई पॉलिटिकल पार्टी से पहली बार चुनार लड़के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकता था ऐसे आदमी पर ऐसे इमानदार आदमी पर भारतिय जन्ता पार्टी ने भरष्टाचार के आरोप लगाए जूटे केस किये फरजी केस किये अपनी एजनसी एडी को सी बी आइकोन के पीछे छोड़ दिया उनको जूटे मुकदमे में छे महीने तक जेल में रखा आखिर कर सुप्रीम कोट ने उन्हें जमानत दी और सुप्रीम कोट ने सिर्व उनको जमानत नहीं दी Supreme Court ने केंदर सरकार के मुँपे तमाचा मारा उनकी एजनसी के मुँपे तमाचा मारा उन्हें कहा कि इनकी एजनसीज केंदर सरकार की एजनसीज एक किंज्रे में पैद कैद तोते की तरह हैं और अर्विंद केजरीवाल जी की गिरफतारी गलत थी अगर अर्विंद केजरीवाल जी की जगा कोई और मुख्यमंतरी होता कोई और नेता होता तो वो दो मिनट नहीं सोचता मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठने के बारे लेकिन अर्विन केजरिवाल जी ने वो किया जो आज तक इस देश का इतिहास सो छोड़िये शायद दुनिया के इतिहास में किसी नेता ने ना किया हो उन्हों ने कहा कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का फैसला काफी नहीं है मैं जन्ता की अदालत में चाहूंगा जब दिल्ली की जन्ता मुझे कहेगी कि हम तुम्हें मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं जब दिल्ली की जन्ता कहेगी कि तुम इमानदार हो तब मैं मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठूँगा मुझे नहीं लगता कि हमें लोकतंत्र के इतिहास में ऐसा कोई त्याग का उधारन मिलेगा जो आज अर्विन केजरिवाल जी ने देश के सामने रखा है दिल्ली भर में लोग बहुत दुखी हैं अर्विन केजरिवाल जी के स्टीफ़े से कल शाम मुझे एक बुजर्ग महिला मिली जब उन्हें खबर मिली थी कि अर्विन केजरिवाल जी ने स्टीफ़ा दे दिया है वो रोने लग गई उन्होंने कहा कि वो मेरे बेटे की तरह है उसको इतना परेशान किया है उसको इतना परेशान किया उसके जूटे केस लगाए और वजोर्द महिला ने कहा कि मैं घर घर जाओंगी मैं घर घर जाके लोगों को कहूंगी कि मुझे अपने बेटे को ही मुख्यमंत्री बनाना है तो आज सभी दिल्ली वाले ये परण ले रहे हैं इतने गुसा हैं भार्टिये जंता पाटी के शड्ययंत्र से नाराज हैं और अपने बेटे अपने भाई अरविंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं क्यूं देखना चाहते हैं दिल्ली वाले अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से मुख्यमंतरी क्यूंकि उन्हें पता है कि अर्विंद केजरीवाल ही ऐसे इमानदार मुख्यमंतरी हैं जिनकी वज़े से उन्हें फ्री बिजली मिली है उन्हें पता है कि अगर अर्विंद केजरीवाल जैसे इमानदार व्यक्ती मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनको फ्री बिजली मिलनी बंद हो जाए उन्हें पता है कि अर्विंद केजरीवाल जैसे इमानदार व्यक्ती अगर मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनके बच्चों क कि अगर अर्विन केजरीवाल जी मुख्यमंत्री नहीं रहे तो मुखला क्लिनिक बंद हो जाएगी अर्विन केजरीवाल मुख्यमंत्री नहीं रहे तो दिल्ली में महिलाओं की फ्री बस यात्रा बंद हो जाएगी बुज़र्गों की तीर्थ यात्रा बंद हो जाएगी क्योंकि उन्होंने देखा है कि भारतिय जनता पार्टी की 22 राज्यों में सरकार है किसी एक राज्य में भी वो फ्री बिजली अच्छे स्कूल अच्छे हस्पताल मुहला क्लिनिक फ्री बस यात्रा नहीं दे पाते हैं और एक इमानदार अर्विंद केजरीवाल है जो दिल्ली के लोगों को इतना कुछ देता है तो दिल्ली के लोग आम आदमी पार्टी के विधायक और मैं अगले कुछ महीनों तक चुनाव तक मुख्यमंत्री होने के नाते अब एक ही उद्देश से काम करेंगे कि हमें अर् एक ही मकसद रहेगा मुझे पता है कि भार्तिय जन्ता पार्टी अपने LG साहब के थूँ दिल्ली वालों के खिलाफ शडियन्त रर्चेगी मुझे पता है कि वो दिल्ली वालों की फ्री बिजली रोकने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो दिल्ली वालों के हस्पताल में तो अगले कुछ महीने तक, जब तक ये जिम्मेदारी मेरे पास है, मैं दिल्ली की लोगों की रक्षा करने की कोशिश करूँगी, और अर्विन केजरिवाल जी के मार्थ दर्शन में दिल्ली की सरकार चलाओंगी। मेरा अपने सभी कारेकरताओं से, सभी विधायक साथियों से, दिल्ली के लोगों से बस एक ही अनुरोध है, आप मैंसे कोई मुझे बधाई मत दीचिएगा, आप मैंसे कोई मुझे माला मत पहनाईएगा, क्योंकि मेरे लिए और मुझे लगता है सभी दिल्ली वालों के कि दिल्ली के चहेते मुख्यमंत्री को आज इस्तीफा दिया है। मैं एक बार फिर अर्विन केजरिवाल जी का धन्यवाद करती हूं जो उन्होंने मुझ पर भरोसा दिखाया है। और मैं दिल्ली के लोगों की तरह से फिर से एक बार यह कहूंगी कि वो जल्द ही आने वाले चुनाव के बाद अर्विन केजरिवाल जी को अपना मुख्यमंत्री देखना चाहते है।